जी अस्सलाम वालेकुम। Medical herbal physician herbalist Muhammad Fayyaz आप लोगों की खिदमत में हाजिर है। विंटर चल रहा है जी। विंटर में हम जोश और वलवले को कैसे बूस्ट करें, लिबिडो पावर को कैसे बूस्ट करें, हम अपनी इरेक्शन को कैसे बूस्ट करें, तो इसके हवाले से आज की मेरी ये वीडियो है कि Mardana Josh वलवले को, ताकत को हम कैसे बूस्ट कर सकते हैं, कौन सी ग़िज़ाएँ ऐसी खाएँ कि जो विंटर में हमें सपोर्ट भी करें, हमें ठंड भी ना लगे और इस हवाले से भी हम बिल्कुल बेफिक्र हैं। तो विंटर सीज़न में
अल्टरनेटिव मेडिसिन, हर्बल मेडिसिन पे आप बिलीव रखते हैं तो ये चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हमारी तमाम मालूमात आप तक पहुंचती रहें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि मेरी तमाम वीडियोस आपके दहलीज़ तक आएँ। Thank you, जज़ाकल्लाह।
फ़िश का इस्तेमाल बढ़ा दें, ये जोश वलवले को कम नहीं करेगा, लिबिडो को, इरेक्शन को कम नहीं करेगा। सेकंड, ड्राई फ्रूट्स का ज़्यादा इस्तेमाल करें। ड्राई फ्रूट्स इतने ज़्यादा भी नहीं खाने कि जिगर में गर्मी हो जाए। ड्राई फ्रूट्स अगर ज़्यादा से ज़्यादा मिकदार है वो 10 से 20 ग्राम है, इससे ज़्यादा ना खाएं। चाहे वो चाहे वो कोई भी चीज़ है, चाहे वो काजू है, चाहे पिस्ता है या चाहे बादाम है, 10 से 20 ग्राम से ज़्यादा ड्राई फ्रूट्स लेंगे तो जिगर में गर्मी हो जाएगी। नंबर 3 पे है दूध जलेबी। दूध जलेबी, अब दूध जलेबी को किस तरह इस्तेमाल करना है, बेहतरीन तरीका बता रहा हूँ। मोस्टली इंडिया की जो मोस्टली है वो किसी भी आपको हर्बल स्टोर से आसानी से मिल जाएगी। वो लें, उसका पाउडर लें, उसका पाउडर मैदे में डालें या जो दूध जलेबी वाला है उसको कहें कि आपके इस ऑर्डर पे मोस्टली उसमें ऐड कर दें या ख़ुद घर पे तैयार करवा लें। तो जो जलेबी का मैदा है उसमें उतनी ही मिकदार में मोस्टली का पाउडर डाल दें, वो वाली जलेबी दूध में डाल के खाएँ तो मनी की किल्लत नहीं होगी, मादा तो गाढ़ा रहेगा और किसी किस्म का कोई मसला नहीं होगा। इस मौसम में सूप्स का ज़्यादा इस्तेमाल करें। आप मटन सूप लें, आप मुर्गी का सूप लें, इनका इस्तेमाल एक तो क्योंकि सर्दी में ब्लड गाढ़ा होता है, सर्दी क्योंकि हरारत नहीं होती, गर्मी नहीं होती, सूरज भी इतना नहीं निकलता, तो जिस्म में क्लाउड्स बढ़ने शुरू हो जाते हैं और ब्लड गाढ़ा होना शुरू हो जाता है। तो ब्लड को पतला करने के लिए सूप से बढ़ के कोई चीज़ नहीं है। मैं ये मटन सूप जो है वो उसमें काली मिर्च का इस्तेमाल ज़्यादा कर दें और वो पिएँ तो वो ब्लड को गाढ़ा नहीं होने देगा, क्लॉट्स नहीं बनने देगा और ठंड भी नहीं आप लोगों को फील होगी। तो उम्मीद करता हूँ मेरी इस वीडियो को आप लोगों ने पसंद किया होगा। अल्लाह आपका हामी नासिर हो। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़।